नमस्कार दोस्तों, Stock Market Hindi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ चार क्वालिटी stocks जो फाइनेंशियली और फंडामेंटली हमेशा की तरह आपको क्वालिटी stocks बताऊंगा। जी हाँ फ्रेंड्स, मार्केट में कितनी भी उथल-पुथल रहने दीजिए, आप बस फोकस कीजिए तो कुछ अच्छे क्वालिटी stocks पर, और इनमें अगर गिरावट हो तो आप इन्हें ज़रूर से पिक कीजिए। जी हाँ फ्रेंड्स, ये वो stocks हैं जो लॉन्ग रन में आपको बहुत बढ़िया वेल्थ क्रिएट करके दे सकते हैं। आपको जैसे पता है कि मैं कभी पेनी शेयर्स में ज़्यादा नहीं बताता, और जो भी माइक्रो कैप या स्मॉल कैप जिस टाइप की भी कंपनियां मैं आपको बताता हूं वो फाइनेंशियली सॉलिड होती हैं और लॉन्ग रन में आपको अच्छी वेल्थ क्रिएट करके दे सकती हैं। तो चलिए आज भी ऐसे ही कुछ चार stocks बताने जा रहा हूं, तो शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल पर पहली बार विजिट किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को भी जरूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। सो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली कंपनी जिसकी मार्केट कैप फिलहाल 39,420 करोड़ के अराउंड है, यानी कि एक मिड कैप कंपनी है। करंट प्राइस 4,300 के लेवल पे देखने मिलती है, 4,350 54 यही चल रहा है और 52 वीक हाई से काफ़ी ज़्यादा क्लोज है। जी हाँ फ्रेंड्स, stock का पी 63.9 के पी पर है, लेकिन इंडस्ट्री के पी की बात करूँ तो 26.1 का देखने मिलता है। तो आपको भले महंगा लगता हो तो अभी के लिए फिलहाल इसे इग्नोर भी करके चल सकते हैं। आगे इसकी फाइनेंशियल डेटा भी देखेंगे तो आरओसी देख सकते हैं 25% का, आरओई भी 25% का है। बात करें इस कंपनी पर डेप्ट की तो मात्र ग्यारह सौ बानवे करोड़ का फिलहाल डेप्ट नजर आता है। रिजर्व भी अच्छी खासी डबल से इस कंपनी के पास रिजर्व है 2169 करोड़ की। इस कंपनी का जो बात करूँ सेल्स ग्रोथ बहुत शानदार है 81% के अराउंड। प्रॉफिट ग्रोथ भी लगभग 81% का फिलहाल में देखने मिलता है। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी के फाइनेंशियल्स डेटा भी हम देखेंगे, जहां आप इनकी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देखें, क्वार्टर एंड क्वार्टर देखना चाहे तो वो भी देख सकते हैं। अदरवाइज हम तीन चार कंपनियों का अगर क्वार्टर देखने जाएं तो काफ़ी लंबा समय निकल सकता है, इसलिए हम ईयरली डेटा देखेंगे। तो देख सकते हैं पिछले पाँच सालों में इस कंपनी की फाइनेंशियल डेटा क्या कहती है, जहां कंपनी की रिवेन्यू में हर साल एक अच्छी खासी जंप देखने मिलती है। आप भी देख सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, 2018 में कंपनी की रिवेन्यू थी 1900 के आसपास, जो 2022 तक 4000 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देख सकते हैं 412 करोड़ से सीधा डबल होते देखने मिल रही है पाँच सालों में, तकरीबन 750 करोड़ की। और वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी कंपनी का बहुत शानदार है, जो 20-19% का देखने मिलता है। इसी के साथ आपको बात करूँ नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट भी इन पाँच सालों में 234 करोड़ से 455 करोड़ पर देखने मिलती है। यानी कि हर साल पिछले पाँच सालों में कंपनी का प्रॉफिट भी डबल होते जा रहा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़िया है, सेल्स ग्रोथ भी अच्छी खासी देखने मिल रही है। तो कहीं कोई फाइनेंशियल इशू नहीं है। आगे इस कंपनी के ग्रोथ की बात करूं तो वो भी आप देख सकते हैं, कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ जो 16 से 20% का है, प्रॉफिट ग्रोथ भी लगभग 16-20% का ही है। बात करूं stock प्राइस के cagr की, तो मुझे हमेशा ही एक अच्छे cagr रेट वाले stock पसंद होते हैं।
और यहाँ पर ये stock भी देख सकते हो आप, जिसका cagr लॉन्ग रन में 30% के अबो है। जी हाँ फ्रेंड्स, पिछले 3 सालों में तो 58% का रहा है, 5 सालों में 30% और 10 सालों में 36% का, तो ये भी बहुत बढ़िया है। आरओई भी इस कंपनी का देख सकते हैं तो 20 से 25% का देखने मिलता है। बैलेंस शीट पर एक नज़र डाला जाए तो यहाँ कंपनी के पास शानदार कंपनी के रिजर्व में कंसिस्टेंटली इनका जो रिजर्व है वो ग्रो होते नजर आता है। जी हाँ फ्रेंड्स, देखा जाए कंपनी के ऊपर बोरोइंग भी बहुत ज़्यादा नहीं है, देख सकते हैं एक एवरेज बोरोइंग है, तो ये भी मैनेजेबल है। जी हाँ फ्रेंड्स, नेक्स्ट बात करूँ तो इस कंपनी के अगर मैं बात करूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो यहाँ भी आप देख सकते हैं प्रमोटर्स की जो हिस्सेदारी है 73% के आसपास है। F I S D I S भी अच्छी खासी होल्डिंग रखते हैं इस stock में, और पब्लिक की होल्डिंग मात्र 5.61% की है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ऐसे stock में जहां प्रमोटर्स तगड़े हैं, F I S D I S भी लगे पड़े हैं, और तो रिटेल निवेशकों के पास ये stock बहुत कम देखने मिलता है। दोस्तों कंपनी के रिटर्न भी आप देख सकते हैं, तो इस कंपनी ने पिछले 5 साल में देखा जाए तो देख सकते हैं 274% की बेहतरीन रिटर्न बनाकर दी है। लास्ट 1 ईयर की बात करो तो वो भी आपको 90% का रिटर्न देखने मिलता है पिछले एक सालों में, तो अच्छी खासी रिटर्न भी दे रही है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं 8900% का रिटर्न देखने मिलता है लॉन्ग रन में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो कंपनी का नाम है सोलार इंडस्ट्रीज लिमिटेड। इस कंपनी को मैंने कई बार पहले भी बताया है। जी हाँ फ्रेंड्स, अभी तो ये अपने हाई पर चल रही है ऑल टाइम, तो फिलहाल के लिए इसे इग्नोर कीजिएगा और गिरावट के ड्यूरेशन में हमेशा ही ऐसे stocks को अपने पोर्टफोलियो में एक एक दो दो करके ऐड करके चलिए। सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं अगले stock की। तो इस कंपनी का भी मार्केट कैप फिलहाल 26,000 करोड़ का है, जो एक मिड कैप कैटेगरी वाली कंपनी है। फिलहाल stock का प्राइस उन्नीस सौ तीस रुपये के आसपास देखने मिलता है। 52 वीक हाई देखा जाए तो छब्बीस सौ सत्ताईस सौ का 52 वीक हाई है, तो अभी भी stock अपने 52 वीक हाई से एक अच्छे डिस्काउंटेड रेट पर मिल रही है। stock के पी की बात करूँ तो इंडस्ट्री के पी और stock के पी को देखा जाए तो फेयर वैल्यूएशन पर ये, ये stock फिलहाल देखने मिलता है, जो 28-29 का पी है। जी हाँ फ्रेंड्स, आरओसी कंपनी के बहुत सॉलिड हैं, 44-45% के। आरओई भी देख सकते हैं 37% की है। कंपनी पर डेप्ट की बात करें तो मात्र 270 करोड़ की डेप्ट है। रिजर्व की बात करूँ तो देख सकते हैं 3600 करोड़ से ज़्यादा का कंपनी के पास रिजर्व भी है। आप इनकी इंट्रिंसिक वैल्यू भी देख सकते हैं, तो ये stock एट प्रेजेंट अपने फेयर वैल्यूड या फिर अंडर वैल्यूड इसे कह सकते हैं। देख सकते हैं 2500 के आसपास इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू है। जी हाँ फ्रेंड्स, सेल्स ग्रोथ बढ़िया है। फिलहाल में प्रॉफिट मार्जिन में थोड़ी कमी जरूर देखने मिलती है। जो सेल्स ग्रोथ है 29-30% के अराउंड और प्रॉफिट ग्रोथ है जो माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स परसेंट की। कंपनी में कोई भी दिक्कत नहीं है। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी के फाइनेंशियल्स आप देखेंगे तो इनके भी बहुत सही हैं लॉन्ग रन में। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं सेल्स ग्रोथ आप देखिएगा फिगर कहाँ से कहाँ पहुँचता नजर आ रहा है। कंपनी की ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देख सकते हैं तो अच्छी खासी ग्रोथ कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी रही है पिछले तीन चार सालों में भी। जी हाँ फ्रेंड्स, और वहीं इनका ओपीएम भी शानदार परसेंटेज वाइज भी देखा जाए तो सुधरता जा रहा है। जो बारह परसेंट का ओपीएम था दो हज़ार अठारह में, वो एट प्रेजेंट हो चुका है ट्वेंटी फोर परसेंट का, यानी कि डबल ग्रोथ हो चुकी है इनके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी। नेट प्रॉफिट में भी कंपनी का ईयरली ग्रोथ देखा जाए तो बहुत अच्छा देखने मिलता है। जी हाँ फ्रेंड्स, लॉन्ग टर्म में भी अगर ग्रोथ देखा जाए तो ये compounded sales growth, profit growth के भी परसेंटेज आप देखिएगा जहां कोई कमी नहीं है। फिलहाल जो ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का जो ग्रोथ दिख रहा है वो निगेटिव फोर्टीन परसेंट के अराउंड है। अदरवाइज पिछले पास्ट फाइव ईयर्स का कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ है एटी सेवन परसेंट का है, लास्ट थ्री ईयर्स का भी एटी टू परसेंट का है। और एट प्रेजेंट जो stock प्राइस का जो cagr है निगेटिव ट्वेंटी सिक्स परसेंट के लास्ट वन ईयर के रिटर्न के बावजूद ये stock अभी भी फिफ्टी फोर परसेंट के एनुअल cagr पर बैठा है अगर हम लास्ट टेन ईयर्स का डेटा देखते हैं तो। जी हाँ फ्रेंड्स, लास्ट थ्री ईयर्स में सेवेंटी परसेंट का एनुअली ग्रोथ इस stock ने भी दिया है। आर ओ ई देखा जाए तो वो भी thirty four, thirty five percent, thirty seven percent इस तरह से देखने मिलते हैं। और बात करूँ इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो इसमें भी देखा जाए तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी देख सकते हैं फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स परसेंट की है। एफ I S D I इसमें कंसिस्टेंटली एक अच्छी खासी होल्डिंग रखते ही हैं, देख सकते हैं आप भी। और पब्लिक की होल्डिंग फिलहाल थर्टी फोर परसेंट की है, जो कि बहुत ज़्यादा हो चुकी है। सो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं दीपक नाइट्राइट, जो कंसिस्टेंटली एक अच्छे खासे रिटर्न बनाकर देते आई है लास्ट फाइव ईयर्स में। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी खराब नहीं है, कंपनी बहुत सॉलिड कंपनी है। फिलहाल एक अच्छे डिस्काउंटेड प्राइस पर मिल रही है। दीपक नाइट्राइट के मार्केट शेयर की बात करें तो सोडियम नाइट्राइट के मार्केट में ये कंपनी का सेवेंटी फाइव परसेंट का मार्केट शेयर है। कई लीडिंग कंपनियां इनके क्लाइंट लिस्ट में शामिल है। इस कंपनी के बिजनेस में कोई भी दिक्कत नहीं है। फिलहाल ये stock थोड़ा margin wise last trailing twelve months में निगेटिव ग्रोथ देखने मिलता है, अदरवाइज कोई इशू दीपक नाइट्राइट में नहीं है। तो अब बात करेंगे हमारे अगले stock की। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, आपका एक लाइक हमारे मोटिवेशन को बनाए रखता है। दोस्तों अब बात करूं नेक्स्ट कंपनी की तो उस कंपनी का मार्केट कैप मात्र चार हज़ार चार सौ करोड़ का है। एट प्रेजेंट ये कंपनी आपको बहुत छोटी लग रही होगी, लेकिन एक स्मॉल कैप कंपनी होने के बावजूद भी इस कंपनी के अगर बिजनेस को मैं देखूं तो ये कंपनी अपने सेगमेंट में एक लीडिंग कंपनी है। जी हाँ फ्रेंड्स, एक मोनोपोली रखती है ये कंपनी, जिसकी आगे हम बात करेंगे। एट प्रेजेंट इस stock का प्राइस आठ सौ अड़सठ सत्तर के आसपास देखने मिलता है, जो अपने फिफ्टी टू वीक हाई से काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पर आ चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं फिफ्टी टू वीक हाई चौदह सौ के आसपास का देखने मिलता है। stock के पी को देखते हैं तो ये stock इंडस्ट्री के पी से भी महंगा नजर आता है। देख सकते हैं थर्टी फोर पॉइंट सिक्स का पी है, जबकि इंडस्ट्री का पी अभी भी एटीन का नजर आता है। एज पर इंडस्ट्री पी ये आपको भले महंगा लग रहा हो, लेकिन इस कंपनी का जो पोटेंशियल है वो हिसाब से यहाँ पर भी ये stock आप बाय करके चल सकते हैं। अदर फाइनेंशियल पॉइंट को देखा जाए तो आर ओ सी थर्टी एट परसेंट के आसपास है, फोर्टी परसेंट के आसपास है, जबकि आर ओ ई वो भी बहुत सॉलिड है फोर्टी थ्री फोर्टी फोर परसेंट की। डेप्ट मात्र वन नाइन्टी नाइन करोड़ का डेप्ट है कंपनी के पास, और रिजर्व देख सकते हैं थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी का है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो जीरो पॉइंट फिफ्टी टू पर ही है। इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से ये वैल्यू और भी कम नजर आती है।
फोर थर्टी एट रुपीज़ की। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी की सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ देख सकते हैं 23% के आसपास सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ 38% की देखने मिलती है। तो ये सॉलिड पॉइंट है। आगे बात करो इस कंपनी का जो सेल्स डेटा है वो क्या कहता है, तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कंपनी का yearly profit and loss statement देखते हैं तो यहाँ कंपनी में अच्छी खासी सेल्स कंपनी जनरेट कर पा रही है। जिस हिसाब से कंपनी का मार्केट कैप बहुत कम है वो हिसाब से कंपनी की रेवेन्यू और प्रॉफिट का फिगर भी आपको कमी नजर आएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं सेल्स जो है इन पाँच सालों में ऑलमोस्ट 300 करोड़ से और फिलहाल 800 एंड 900 करोड़ तक पहुंच चुकी है। देखा जाए पिछले पाँच सालों का डेटा तो 2017 से ये डेटा देखते हैं तो यहाँ पर कंपनी की सेल्स है 283 करोड़ से 893 करोड़। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख सकते हैं 41 करोड़ से चार गुना हो चुकी है, ऑलमोस्ट 182 करोड़ तक कंपनी की ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी 14% का था आज से पाँच छः साल पहले, जो एट प्रेजेंट 20% पर देखने मिलता है। वहीं नेट प्रॉफिट भी आप देखें तो 19 करोड़ की नेट प्रॉफिट 124 करोड़ पर देखने मिलती है। तो कंपनी का फाइनेंशियल्स बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। आगे इनके compound sales growth, profit growth भी, ये फिगर भी आप देख सकते हैं। यहाँ भी 20% के अबो का ग्रोथ देखने मिलता है इनके सेल्स ग्रोथ में। प्रॉफिट ग्रोथ तो पूछिए ही नहीं, देख सकते हैं 40% के अबो का प्रॉफिट ग्रोथ लॉन्ग रन में भी है। और stock के cagr की बात करूँ तो वो भी 50% से ऊपर का ही देखने मिलता है। लास्ट थ्री इयर्स में तो 140% का देखने मिल रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, आरओई भी 20-25% के अबो का है। तो बाकी सारे फाइनेंशियल्स फंडामेंटल बढ़िया है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में फिलहाल 65% की होल्डिंग प्रमोटर्स की है और डीआईएस की होल्डिंग 8% के आसपास है। फिलहाल एफआईएस इसमें बहुत ज़्यादा होल्डिंग नहीं किए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो बात करो इस कंपनी का नाम है Rajratan Global Wires. जी हाँ फ्रेंड्स, जो बीड वायर की मैन्युफैक्चरिंग करती है और ये कंपनी एक लीडिंग कंपनी है इस सेगमेंट में। तो इस कंपनी को भी आप हमेशा ही अपने रडार पर रखिए और फिलहाल भी अच्छी अपॉर्चुनिटी है इस stock में। जी हाँ फ्रेंड्स, अच्छे डिस्काउंटेड प्राइस पर एट प्रेजेंट भी ये stock मौजूद है। दोस्तों बात करें नेक्स्ट कंपनी, वो एक मिड कैप कंपनी है जिसकी मार्केट कैप फिलहाल 21,000 करोड़ के आसपास देखने मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, stock का प्राइस दो हज़ार दो हज़ार साठ के आसपास है। 52 वीक हाई तेईस सौ चौबीस सौ का देखने मिलता है। Stock पी 52.8 की है जबकि इंडस्ट्री का पी 26 का है। आर ओ सी आर ओ ई दोनों भी 20% के अबो के हैं, देख सकते हैं आप भी 26% का आर ओ सी आर ओ ई है 21% के अराउंड। जी हाँ फ्रेंड्स, डेप्ट कंपनी पर नाम मात्र का डेप्ट है, मात्र एक करोड़ चालीस लाख का डेप्ट है। रिजर्व देख सकते हैं उन्नीस सौ अड़सठ करोड़ की है। शानदार कंपनी है। जी हाँ फ्रेंड्स, सेल्स ग्रोथ बहुत तगड़े हैं इस कंपनी के, 52.5% के, प्रॉफिट ग्रोथ भी 35% की है। तो दोस्तों एक भी कंपनी आपको ऐसी नहीं बताऊंगा जिसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल आपको ख़राब लगेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, ये सारी की सारी सॉलिड कंपनियां हैं जिनमें आप लॉन्ग रन में अच्छी वेल्थ क्रिएट करना चाहें तो ऐसे stocks में आप पैसा लगा के रखिए।
जी हाँ फ्रेंड्स, आगे बात करते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स के, तो ये भी आप प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देख सकते हैं। कंपनी की सेल्स कहाँ से कहाँ रह रही है वो भी आप देखिएगा, ज़रूर ज़रूर देखिएगा। Operating profit, operating profit margin देखिए जो 34, 35, 40% तक भी पहुंच चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं। तो ये सॉलिड कंपनियां हैं जहां पर आपको, आप इनमें इन्वेस्ट नहीं करेंगे, आप आलतू फालतू कंपनियों में ज़्यादा पैसे गला देंगे और फिर बोलेंगे मार्केट घटिया है, मार्केट में पैसा डूब जाता है। तो भाई ऐसी कंपनियों में investment करके वेट कीजिए थोड़ा, तो यहाँ पैसा बन रहा है। देख लीजिए नेट प्रॉफिट में कितनी अच्छी ग्रोथ इनके पाँच छः सालों में कंसिस्टेंटली ग्रोथ दिख रहा है इनके प्रॉफिट में। सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ, ये भी फिगर जरूर देखिए, 20% के आसपास की लॉन्ग रन में भी प्रॉफिट ग्रोथ है। cagr देखिए 39-40% के आसपास का cagr है लॉन्ग रन में। आरओई देखिए 20% के अबोव का है। सो फ्रेंड्स, मार्केट से डरने की ज़रूरत नहीं है, बस ये आपको इतनी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि आप अपना पैसा लगा कहाँ रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, इस तरह से सॉलिड फाइनेंशियल वाली कंपनी देखिए और उसमें लगाइए, तो ज़्यादा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं रहेगी। इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप देखते हैं तो 74% की तगड़ी प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है। एफ आई की हिस्सेदारी देख सकते हैं 4.76, डी आई की हिस्सेदारी 8% की है, पब्लिक की हिस्सेदारी 13% के अराउंड है। सो फ्रेंड्स, कंपनी का नाम है विनती ऑर्गेनिक, जो स्पेशलिटी ऑर्गेनिक इंटरमीडिएट्स और मोनोमर्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है। नंबर 1 मैन्युफैक्चरर है with the global market share of 65%। जी हाँ फ्रेंड्स, तकलीफ वाली कोई बात नहीं है इस stock में, बढ़िया रिटर्न भी बना के दे रही है। पिछले 5 सालों में देखा जाए तो 300% से ऊपर का रिटर्न है। फिलहाल एक साल में ये stock ने उतनी अच्छी रिटर्न नहीं दी है। जी हाँ फ्रेंड्स, लेकिन लॉन्ग रन में ये रिटर्न दे रही है। तो ऐसी कंपनियों में सिलेक्ट कीजिए। तो दोस्तों ये चार कंपनियां जो मैंने बताए हैं, ये सभी की सभी बहुत अच्छे परफॉर्मिंग कंपनी है लॉन्ग रन में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ऐसे stocks में आप बने रहिए। तो गिरावट में भी ऐसे stocks में अपॉर्चुनिटी मिले तो कुछ ना कुछ क्वांटिटी में ऐड ऑन करते चलिए। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको बेहद पसंद आई हो। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।